Hello guys, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के इंतज़ार में बैठे होंगे। सोच रहे होंगे कि क्या कब होगा, लिस्ट कब जारी होगी, शेड्यूल कब आएगा, तो उसके बारे में कुछ न्यूज़ है तो उसको जानेंगे। पहले एक बात लिखी है, उसको देख लेते हैं। लिखा है, इंसान को कभी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए क्योंकि पहाड़ों से निकली हुई नदी ने आज तक रास्ते में किसी से पूछा नहीं कि समुद्र कितनी दूर है। तो मनुष्य को जो है कभी भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। जो उसका लक्ष्य है उसे पाने के लिए परिश्रम करना चाहिए। अगर आप परिश्रम करेंगे तो आपको अपना लक्ष्य ज़रूर मिल जाएगा। तो ये आज का एक सुविचार था और न्यूज़ें हैं आज की। लिखा है, शिक्षक भर्ती जल्द जारी होगा, इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ अभ्यर्थियों की सूची यानी लिस्ट जारी होगी, उसको देखेंगे। दूसरी न्यूज़ है, शिक्षक भर्ती अभ्यर्थियों ने बेसिक शिक्षा निदेशालय का किया घेराव। तीसरी न्यूज़ है, सीटें घटने से अधिकांश का बदलेगा जिला आवंटन। कहीं न्यूज़ आती है कि बदलेगा नहीं, कहीं न्यूज़ आती है बदलेगा। अब देखते हैं क्या होता है। देखते हैं पहली न्यूज़ क्या है हमारी। पहली न्यूज़ है, जल्द जारी हो सकती है शिक्षक भर्ती की लिस्ट। आइए देख लेते हैं उसे, क्या है न्यूज़। लिखा है, प्रदेश के परिषदीय विद्यालयों में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के तहत इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ अभ्यर्थियों की लिस्ट जारी की जा सकती है। सोमवार या मंगलवार को यह जारी होने की उम्मीद है। जब गवर्नमेंट कैविएट दाखिल कर देगी तब जो है ये लिस्ट आएगी, क्योंकि जो इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ के इतर हैं यानी जो दूसरे अभ्यर्थी हैं वो केस करेंगे, ठीक है। तो कैविएट दाखिल होने के बाद जो है सोमवार या मंगलवार को जो है क्या जारी हो सकती है आपकी लिस्ट। इसके बाद काउंसलिंग कराई जाएगी और फिर सहायक अध्यापक के पदों पर चयनित अभ्यर्थियों को स्कूल आवंटित किए जाएंगे। परिषदीय स्कूलों में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया था। परीक्षा के बाद एक जून को परिणाम भी जारी किया गया और चयनित अभ्यर्थियों को पहले दिन काउंसलिंग भी हो गई थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने रिजल्ट पर स्टे लगा दिया था। अब शिक्षा मित्रों ने इकतीस सैंतीस अब शिक्षा मित्रों के सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पदों को छोड़कर बाकी इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों का परिणाम घोषित किया जाना है। यह परिणाम अगले सप्ताह जारी किए जाने की तैयारी है। सूत्रों का कहना है कि शनिवार और रविवार को एनआईसी बंद रहता है, ऐसे में सोमवार या मंगलवार को लिस्ट जारी की जा सकती है। उधर सुप्रीम कोर्ट ने एक मामले में प्राप्तांक और पूर्णांक के संशोधन की अनुमति दे दी है। सुप्रीम कोर्ट के इस आदेश के आधार पर हाईकोर्ट ने भी कुछ मामलों में आदेश जारी किए हैं। ऐसे में इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ शिक्षकों की मेरिट भी प्रभावित हो सकती है। बेसिक शिक्षा परिषद को इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ शिक्षक भर्ती की लिस्ट जारी करने से पहले प्राप्तांक व पूर्णांक में संशोधन की प्रक्रिया भी पूरी करनी होगी।
तो ये संशोधन की प्रोसेस भी करानी होगी। वैसे संशोधन की प्रोसेस जो है पहले भी करा सकते थे, लेकिन विभाग जो है अपनी मनमानी करता है, वो अपने हिसाब से काम करता है। तो कहा जा रहा है मंडे या ट्यूसडे को जो है आपकी लिस्ट आ सकती है। अगर मंडे को कैविएट दाखिल होती है, दिन में दाखिल हो जाती है तो शाम तक आ जाएगी। ट्यूसडे को दाखिल होती है तो ट्यूसडे को आ जाएगी कैविएट। कैविएट जब ट्यूसडे को दाखिल हो जाएगी तो लिस्ट ट्यूसडे को आ जाएगी। तो देखते हैं क्या होता है। अगली न्यूज़ है, शिक्षक भर्ती अभ्यर्थियों ने बेसिक शिक्षा निदेशालय का किया घेराव। लिखा है इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों पर सहायक अध्यापकों की भर्ती में आरक्षण के नियमों के उल्लंघन का आरोप लगाते हुए कई जिलों से आए सैकड़ों अभ्यर्थियों ने शनिवार को निशातगंज स्थित बेसिक शिक्षा निदेशालय का घेराव घेराव किया। पुलिस उन्हें वहाँ से हटाने लगी तो धक्का मुक्की शुरू हो गई। इसके बाद पुलिस ने सभी को अपने वाहन में लादकर इको गार्डन छोड़ दिया। वहाँ अभ्यर्थियों ने काफ़ी देर तक प्रदर्शन किया। बाद में बेसिक शिक्षा निदेशक सर्वेंद्र विक्रम बहादुर सिंह ने इको गार्डन पहुंचकर उनकी मांग शासन के समक्ष रखने का आश्वासन दिया। ठीक है तो ये धरना चल रहा था और MRC का धरना था। वहाँ पर जो है सर्वेंद्र विक्रम सिंह जी आए थे और उनकी बातें सुनी बच्चों की। ठीक है, देखते हैं इसमें क्या होता है। बाकी इसमें जो है बहुत ही कम उम्मीद है। बाकी एनसीबीसी क्या करता है वो बात देखने वाली हो। हर दिन एक नई न्यूज़ आती है। कभी कहा जाता है कि ज़िला जो है बदलेगा, कभी कहा जाता है ज़िला नहीं बदलेगा। तो ये कन्फ्यूज़न है। बाकी इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ जब लिस्ट आएगी तभी क्लियर होगा कि क्या होगा, ज़िला बदला है या नहीं बदला है। अगर स्टेट लेवल पे जो है बनती है लिस्ट, आरक्षण का सही से फॉलो किया जाता है तो कोई दिक्कत नहीं होगी और सरकार चाहेगी तो ज़िला बदलेगा और सरकार नहीं चाहेगी तो ज़िला नहीं बदलेगा। ठीक है, तो देखते हैं, न्यूज़ को देख लेते हैं। न्यूज़ देखना ज़रूरी है क्योंकि न्यूज़पेपर वाले कुछ नया छापते रहते हैं। लिखा है, परिषदीय स्कूलों के लिए इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ शिक्षकों की नियुक्ति में अधिकांश अभ्यर्थियों का जिला बदल जाएगा। भर्ती की सीटें घटने से ज़्यादातर ज़्यादातर शिक्षा मित्रों को मनचाहा जिला मिल जाएगा, लेकिन बाकी को दूसरों जिलों की राह पकड़नी पड़ सकती है। कुछ जिलों में शिक्षा मित्र अधिक और पद कम होने की दिशा में उन्हें भी कार्यक्षेत्र बदलना होगा। इतना ही नहीं, सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ की सूची से आवंटन होने पर अधिक गुणांक वाले अभ्यर्थी छूट सकते हैं। नई सूची अगले सप्ताह जारी होने की उम्मीद है। बेसिक शिक्षा परिषद ने उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को शिक्षक भर्ती की लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों का जिला आवंटन एक जून को किया था। इसमें सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ अभ्यर्थियों को जिला आवंटित हुए। शीर्ष कोर्ट के आदेश से भर्ती सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पद पर चयन नहीं होना है। शासन ने इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू करने का आदेश दिया है। परिषद ने शासन के आदेश पर सभी जिलों में सभी जिलों में आवंटित पद घटा घटा दिए हैं। यह भी निर्देश है कि पहले से तय सूची से ही इकतीस हज़ार पद को भरा जाएगा, जो आपकी सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ कैंडिडेट की सूची है, उसी में से इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पद जो है भरे जाएँगे। कुछ कह रहे थे एसएम जो है इसमें शामिल नहीं होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। साठ पैंसठ के गुणांक पर जो है, जो शिक्षा मित्र पास हैं, उनको भी इसमें शामिल किया जाएगा और उनको खुद का ज़िला मिलेगा। अगर ऐसा होता है किसी ज़िले में कि शिक्षा मित्र की संख्या ज़्यादा है और पद कम है तो उनको भी दूसरे ज़िले में भेजा जाएगा। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। और जो सीटें हैं वो घटा दी गई हैं, ठीक है। तो लिखा है, यह भी निर्देश है कि पहले से तय सूची से ही इकतीस हज़ार पदों को भरा जाएगा। जिला आवंटित अभ्यर्थियों में से अधिक गुणांक वाले को भी उसी जिले का फिर से आवंटन करने में पेंच फंसा है। इसे इस तरीके से समझ सकते हैं कि किसी ज़िले में एक हज़ार पद थे, ठीक है, और अब जो है 450 रह जाएँगे, 450 रह जाएँगे। पहले की सूची में पद भरने में अंतिम गुणांक पचासी आया। दूसरे किसी ज़िले में यदि शुरुआत तिरासी के गुणांक से हो रही होती है तो वहाँ पहले उन अभ्यर्थियों को मौका मिलना चाहिए जिनका गुणांक तिरासी से अधिक है। ऐसा करने से पहले किसी और ज़िले में आवंटन पा चुके को दूसरा जिला मिलेगा, ठीक है। तो ये सोचने वाली बात है। तो मैंने अभी आपसे कहा है ना कि शासन जो चाहेगा, गवर्नमेंट जो चाहेगी, होगा वही। जिला आपको मिल सकता है अपना, और ज़रूरी भी नहीं है कि आपको मिल जाए। तो ये तो देखने वाली बात होगी कि इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों में क्या होता है। अगर आरक्षण का नियम सही से फॉलो होगा तो भर्ती नहीं फंसेगी, मैंने पहले भी कहा है। अगर नहीं फॉलो होगा तो भर्ती फंस जाएगी। बाकी एक अक्टूबर को एनसीबीसी राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग क्या करता है वो तो बात देखने वाली होगी। सुप्रीम कोर्ट में भी सुनवाई है, तो भर्ती जितना लेट होगी उतना ही दिक्कतों के साथ पूर्ण होगी। आशा करता हूँ भर्ती जो है जल्द से जल्द पूरी हो और सभी सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ लोगों को नौकरी मिले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you friends, धन्यवाद।